बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। बुक डेटाबेस लेक्चर नंबर 40 चलें स्टार्ट करते हैं। Constraints. The property that can be set on the column या set of the column is table is called the constraint. कोई प्रॉपर्टी अगर हम किसी टेबल के ऊपर या किसी कॉलम के ऊपर लगाते हैं या कोई रूल या कोई रिस्ट्रिक्शन किसी कॉलम या टेबल के ऊपर लगाते हैं तो वो उसकी Constraints कहलाता है। ये दो टाइप्स की होती हैं, एक कॉलम लेवल पे होती है और एक टेबल लेवल पे होती है। Type of constraints. Different constraints in SQL as follow. SQL हमें मुख्तलिफ तरह की Constraints प्रोवाइड करता है, उसमें एक है नॉट Null और Null की, यानी कि इस जहाँ हमने ये लिखा होगा नॉट Null तो इसका मतलब ये होगा कि इस फील्ड के अंदर जो भी वैल्यू आएंगी वो नॉट Null होगी, यानी कि Null नहीं होंगी, हमेशा वहाँ कोई ना कोई वैल्यू आएगी। तो इसको हम इस तरह देख सकते हैं कि अगर हम कोई टेबल क्रिएट करते हैं, create table E M P employee number, number type उसकी डाटा टाइप है और चार लेंथ है, लेकिन ये चीज़ एक न्यू है, इसका मतलब है नॉट Null का मतलब कि इसके अंदर Null वैल्यू नहीं आ सकती, यानी कि एम्प्लॉय कोई भी होगा उसका कोई ना कोई नंबर होगा, ये वैल्यू Null कभी नहीं हो सकती। इसी तरह जो नेम है ये भी Null नहीं हो सकता, नॉट Null का मतलब है कि ये वैल्यू ज़रूर आएंगी। जॉब जो है वारचार है, वहाँ कुछ लिखें या ना लिखें ये चल जाएगा। इसी तरह मैनेजर लिखें या ना लिखें ये भी चल जाएगा, ऑप्शनल है। सैलरी इधर लिखें ना लिखें, यानी कि जो चीज़ लिखनी हो या ना लिखनी हो उसको हम ब्लैंक छोड़ देते हैं, लेकिन जो फिक्स हो या ज़रूरी हो या मेंशन करना हो कि ये वैल्यू ज़रूर आएंगी इधर, तो वहाँ हम ये लिख देते हैं नॉट Null। तो नॉट Null का मतलब होगा कि ये वैल्यू Null नहीं हो सकती, कोई ना कोई इसके अंदर वैल्यू मस्ट आनी चाहिए। तो ये जो रूल हम लगाते हैं ये Null और नॉट Null कहलाता है, यानी कि Constraints। उसके बाद unique. Unique constraint specify that all value is a given column must be unique, यानी कि उस कॉलम के अंदर जितनी भी वैल्यू आएंगी वो मस्ट बी यूनिक होनी चाहिए, यानी कि डुप्लीकेट नहीं होनी चाहिए, कोई वैल्यू रिपीट नहीं होनी चाहिए, जो भी वैल्यू आएगी वो यूनिक होगी, एक दफ़ा ही आएगी। तो इसको देख लेते हैं हम। क्रिएट टेबल डिपार्टमेंट, ये हम पहले देख चुके हैं। तो ये कॉलम आएगा डिपार्टमेंट नंबर, उसकी डाटा टाइप आएगी नंबर और उसकी लेंथ आएगी 5। Constraints ई नम UNIQUE की और यूनिक, यानी कि इसको हमने UNIQUE की कह दिया, तो UNIQUE का मतलब ये है कि अब इसके अंदर कोई भी वैल्यू डुप्लीकेट नहीं आएंगी। जो डिपार्टमेंट नंबर है वो एक दफ़ा जो आ गया वो आ गया, उसकी तरह का दूसरा डिपार्टमेंट नंबर नहीं आ सकता, एक वैल्यू एक दफ़ा ही आएंगे। नाम के ऊपर आप यूनिक नहीं लगा सकते क्योंकि नाम सेम हो सकते हैं, नाम दो आ सकते हैं, तीन आ सकते हैं, लेकिन डिपार्टमेंट नंबर सेम नहीं हो सकते, हर डिपार्टमेंट का अपना ही एक नंबर होता है।
डिपार्टमेंट नेम वारचार और इसकी लेंथ चौदह है, तो इसके आगे कुछ नहीं लिखा है यूनिक वगैरह, तो इसका मतलब है ये सेम हो सकता है। तो इसको हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, create table E M, create table department का और डिपार्टमेंट नंबर, ये डिपार्टमेंट नेम वारचार टाइप उसकी और इसकी लेंथ इतनी, लोकेशन वारचार उसकी लेंथ इतनी। तो Constraints का लफ्ज़ हमने लिखा तो इसका मतलब है कि ई नम UNIQUE की, UNIQUE की आएगा किसके अंदर, डिपार्टमेंट के अंदर, यानी कि डिपार्टमेंट का जो नंबर है उसके ऊपर UNIQUE की लगा दिया या यूनिक लगा दिया, तो इसका मतलब है कि डिपार्टमेंट नंबर के अंदर कोई भी अब वैल्यू डुप्लीकेट नहीं आएगी, हमेशा यूनिक वैल्यू आएगी। अगर हम डुप्लीकेट एंटर करना भी चाहें तो वो हमें एरर देगा। PRIMARY KEY, it is use to define the column या set of column as a PRIMARY KEY. अगर हमने टेबल्स के अंदर किसी कॉलम को PRIMARY KEY सेट करना हो तो हम इसको मेंशन कर देते हैं कि ये वाला प्राइमरी कॉलम है। इसको हम देख लेते हैं कैसे। क्रिएट टेबल और डिपार्टमेंट का टेबल हमने क्रिएट करना है। पहला कॉलम क्या है, डिपार्टमेंट नंबर, और नंबर उसकी टाइप है और लेंथ उसकी फाइव है, और ये शो करवा दिया है कि ये PRIMARY KEY है। कॉमा लगा दिया। डिपार्टमेंट नेम वारचार उसकी डाटा टाइप, चौदह उसकी लेंथ है, Constraints ई नम UNIQUE की, तो हमने डिपार्टमेंट नेम के ऊपर UNIQUE की लगा दी है, और लोकेशन जो है वारचार है और उसकी तेरह लेंथ है। तो इस तरह भी हम लिख सकते हैं और इस तरह भी लिख सकते हैं कि create table department, department number और नंबर उसकी टाइप है और फाइव उसकी लेंथ, डिपार्टमेंट नेम वारचार चौदह उसकी लेंथ, लोकेशन वारचार तेरह उसकी length, Constraints department UNIQUE की, तो ये डिपार्टमेंट नेम के ऊपर UNIQUE की आ जाएगी। Constraints ई नम PRIMARY KEY, तो डिपार्टमेंट जिसके ऊपर हमने PRIMARY KEY देनी है वो दे देंगे। यानी कि इधर हम फंक्शन को कॉल करेंगे यूनिक का या प्राइमरी का, तो उसके अंदर जिस कॉलम के ऊपर हम कोई वैल्यू लगाना चाहते हैं उसको कॉल कर देंगे, तो वो कॉलम इस ब्रैकेट्स के अंदर आ जाएगा। सेम इसी तरह FOREIGN KEY के भी Constraints हैं, यानी कि रूल हैं, रेगुलेशन है, जिसके अंदर हम लिख देंगे कि ये FOREIGN KEY है तो वो FOREIGN KEY के तौर पर इस्तेमाल होगा। इसकी एग्जांपल हम दे सकते हैं कि दो तरह की इसकी एग्जांपल दी गई है। Create table E M P, employee का टेबल क्रिएट करो, एम्प्लॉय नंबर ये है, उसकी डाटा टाइप ये है, उसकी लेंथ ये है और नॉट Null, तो इसका मतलब होगा कि ये Null नहीं हो सकते। सेम इसी तरह ई नेम है, ये भी Null नहीं हो सकता। जॉब उसकी है वारचार टाइप है, पंद्रह करेक्टर तक है। हायर डेट उसकी डेट डाटा टाइप है, मैनेजर उसकी number data type, salary data type number है, कमीशन डाटा टाइप नंबर है। डिपार्टमेंट नंबर, ये चीज़ जो है डिपार्टमेंट नंबर और उसकी डाटा टाइप नंबर है, चार उसकी लेंथ है। रेफरेंस डिपार्टमेंट, जहाँ रेफरेंस लिखा होगा तो इसका मतलब है ये एक FOREIGN KEY के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है।
इसी चीज़ को अगर आपको समझ ना आए तो आप इसको इधर देख सकते हैं, constraints E M P department foreign key। तो इसका मतलब है कि डिपार्टमेंट नंबर को FOREIGN KEY के तौर पर इस्तेमाल किया गया, क्योंकि जब हमने FOREIGN KEY के फंक्शन को कॉल किया तो इसके जो पेरेंथेसिस हैं इसके अंदर उस कॉलम को मेंशन कर दिया कि इस के इस कॉलम के ऊपर हमने FOREIGN KEY लगानी है। The above example show two ways of creating foreign key. इनके दो वे में बता रहे हैं कि ये वाला वे कि किस तरह FOREIGN KEY इस्तेमाल कर सकते हैं, कि ये वाला भाई। In both ways department number column of EMP table reference department number column of the department table. Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।
अगर कोई क्वेश्चन है कंप्यूटर साइंस के मुतल्लिक वो पूछे। चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपनी क्लास वालों के साथ शेयर करें।